Hello everyone, welcome back to my channel. आज का review baby face cream के ऊपर है। So I have taken two brand, one is Mustela and second is the Moms Co. तो ये दोनों का मैं आपको Product Detail दूंगी, साथ ही एक फीडबैक दूंगी कि कौन सा क्रीम कब लगाना चाहिए। So without wasting any time will jump into the video. तो सबसे पहले बात करेंगे इंग्रेडिएंट्स की। तो इंग्रेडिएंट्स मैं The Moms Co का पहले आपको बताऊंगी। जो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है वही मैं बोलने वाली हूँ, साइंटिफिक टर्म्स वाले इंग्रेडिएंट्स की बात यहाँ पर नहीं करेंगे। तो इसके इंग्रेडिएंट्स है organic shea butter, cocoa butter, hydrolysed milk protein, aloe vera, glycerin, apricot oil, coconut oil, jojoba oil, rice bran oil, vanilla extract, vitamin E and avocado. तो ये सारा चीज़ जो है आपको इस क्रीम में मिल जाएगा, ठीक है। इन्होंने जो इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल किए हैं या इन्होंने जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं इस क्रीम को बनाने के लिए, ये सारा सर्टिफाइड ऑर्गेनिक है, ठीक है। अब बात करते हैं मुस्तेला की। तो मुस्तेला के जो इंग्रेडिएंट्स है वो है vegetable glycerin, jojoba oil, vitamin E, shea butter and avocado. तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स आपको मुस्तेला में मिल जाएंगे। एक चीज़ आपने अगर नोटिस की है तो मुस्तेला के जितने भी इंग्रेडिएंट्स मैंने यहाँ पर बताए हैं, टोटल पाँच इंग्रेडिएंट्स हैं इनके नेचुरल इंग्रेडिएंट्स, तो ये सारे आपको The Moms Co में भी आपको दिखाई देगा। मतलब ये पांचों इंग्रेडिएंट्स आपको उस प्रोडक्ट में भी दिख जाएगा। कोई अनकॉमन प्रोडक्ट या कोई अनकॉमन इंग्रेडिएंट आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। स्पेस कंस्ट्रेंट होने की वजह से इन्होंने ज़्यादा डिटेल्स यहाँ पर नहीं दिया है। This is made in France, तो that is why they have mention in French as well as in English. तो uh, उन्होंने इंग्रेडिएंट्स या इसके जो इन्फो होते हैं वो आपको uh, इस पैक में नहीं मिलेगा, आपको वेबसाइट पे जाके चेकआउट करना पड़ेगा। उन्होंने वहाँ पर सारा कुछ इन डिटेल बताया है, ठीक है। मॉम्स को ने ये बोला है कि it prevents from dryness and soothe the skin, और ये कहता है कि ये 24 आवर्स जो है हाइड्रेशन रखेगा। और अगर इसके एडिशनल डिटेल्स की बात करें तो मॉम्स को ने लिखा है कि it is specially created for your baby's first three years, क्योंकि ज़ीरो मंथ से लेके थ्री इयर्स तक बेबी का स्किन सेंसिटिव होता है, तो उसे ज़्यादा केयर की ज़रूरत है। So it is specially created for the first three years, okay. And it is toxin free, organic shea butter है, कोको बटर है, जो मैंने आपको सारे इंग्रेडिएंट्स बताए हैं, तो that moisturise and helps to soothe the skin, ठीक है। अगर मुस्तेला की बात करें तो मुस्तेला में उन्होंने यही लिखा है कि उनके जो इंग्रेडिएंट्स जो उन्होंने बताया है, एक एक इंग्रेडिएंट उसमें है कि it hydrates the skin, it avoids water evaporation from the skin. Skin को you know जब स्किन से पानी निकलना शुरू हो जाता है, इन द सेंस जब डिहाइड्रेशन हो जाता है तो स्किन ड्राई होने के ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। सो Mustela से स्किन ड्राई नहीं होगा, कम्प्लीटली हाइड्रेटेड रहेगा। एंड uh, इसके इंग्रेडिएंट्स जो है it has softening properties. So skin जो है, बेबी का स्किन जो है वो काफ़ी सॉफ्ट रहेगा एंड सपल रहेगा। मूविंग फॉरवर्ड उन्होंने ये भी मेंशन किया है कि 97% आर ऑफ नेचुरल इंग्रेडिएंट्स, ठीक है। बाकी जो 3% है ये इसे टेक्सचर देने में या फ्रेगरेंस देने में जो है वो 3% लगा है, 97% नेचुरल है, ठीक है। ये सारा इन्फॉर्मेशन आपको उनके वेबसाइट पे मिल जाएगा। इन्होंने ये सारा कुछ लिखा है और ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स यूज़ करते हैं। तो मॉम्स को जो है वो ऑर्गेनिक यूज़ करते हैं एंड Mustela नेचुरल इंग्रेडिएंट्स। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब प्राइस की बात करें तो मॉम्स को जो है three ninety three rupees M R P है और ये 50 ग्राम्स का और ट्यूब है एंड ये 40 एम एल का ट्यूब है और इसका प्राइस है फोर फिफ्टी रुपीज़, ठीक है। तो ये 450 का है, 40 एम एल, 50 एम एल या 50 ग्राम, थ्री नाइन्टी थ्री रुपीज़। तो price wise and quantity wise जो है ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ जाता है। अब बात करते हैं मेरे फीडबैक की। तो सबसे पहला फीडबैक जो है वो मैं फ्रेगरेंस के ऊपर बात करूँगी। तो फ्रेगरेंस जो है वो Mustela का ज़्यादा अच्छा है rather than The Moms Co का। मॉम्स को का मुझे ना थोड़ा सा रबरी वाला थोड़ा सा फ्रेगरेंस आता है। uh, वो अलग बात है कि लगाने के बाद थोड़ा सा सेटल हो जाता है, बट फर्स्ट फ्रेगरेंस जो आप लोगे ना तो वो थोड़ा सा रबरी वाला फ्रेगरेंस आ रहा है। तो Mustela is better in fragrance. दूसरी बात करते हैं एब्जॉर्प्शन की। तो एब्जॉर्प्शन की बात करें तो दोनों जो है वो क्विकली एब्जॉर्ब हो जाता है, ज़्यादा ऐसा कुछ टाइम नहीं लगाता है या कोई कुछ जल्दी ही क्विक यू नो एब्जॉर्ब हो जाता है, वैसा नहीं है। दोनों एट पार है, सेम टाइम ही लगाते हैं एब्जॉर्ब करने में, अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है स्किन में। तीसरी बात करूँगी इनके टेक्सचर की। तो अगर द मॉम्स की बात करें ना, द मॉम को, तो आ, इनका टेक्सचर जो है वो थोड़ा ज़्यादा क्रीमी है, ठीक है, क्रीमी है और थोड़ा सा थिक है। वही अगर मैं Mustela की बात करती हूँ तो वो थोड़ा सा थिन कंसिस्टेंसी में आ जाता है, पर क्रीमी दोनों ही है, ठीक है। ये थोड़ा सा थिन है और ये थोड़ा सा थिक है, ठीक है। तो टेक्सचर वाइज अगर देखे जाएंगे तो द मॉम्स को जो है वो थोड़ा सा थिक है एंड Mustela जो है वो थोड़ा सा थिन है। अच्छा, Mustela में जो मैंने यूज़ किया है that is of normal skin type. Mustela में आपको और दो तीन शायद टाइप्स मिल जाएंगे, जिसमें आप कोल्ड क्रीम भी आपको मिल जाएगा, और भी सारे एक दो टाइप आपको मिल जाएंगे, तो आप वो चेकआउट कर सकते हो। बट यहाँ पर मैं जो बता रही हूँ that is for normal skin type. Last fourth feedback जो मुझे आपको बताना है कि कब यूज़ करना चाहिए या कौन से टाइम पे यूज़ करना चाहिए। So as I told you कि The Moms Co जो है वो थोड़ा सा क्रीमियर है या फिर थोड़ा थिक है, ड्यू टू विच वो थोड़ा सा हैवी हो जाता है, थोड़ा ग्रीसी हो जाता है या ऑयली आप बोल सकते हो, थोड़ा सा ज़्यादा है when I compare with Mustela. तो ये जो है आप विंटर्स में यूज़ कर सकते हो या फिर you know there are places जहाँ पर बहुत ज़्यादा ड्राई होता है, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, तो उस केस में I would recommend to go for The Moms Co, because Mustela जो है, ये नॉर्मल स्किन टाइप की बात कर रही हूँ, मुस्तेला जो है वो उतना ग्रीसी या ऑयली नहीं है। तो अब मैं मुंबई में रहती हूँ तो मुंबई में ज़्यादा ठंड नहीं पड़ती है, ज़्यादा ड्राई नहीं होता है जैसे दूसरे स्टेट्स में होता है, वैसे मुंबई में उतनी ड्राइनेस नहीं होती है। तो मुस्तेला लगाने पर भी जो है वो काम हो जाता है, ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। बट कहीं अगर ज़्यादा ड्राइनेस वाली जगह है, वेदर कंडीशंस बहुत ज़्यादा हार्श है, so I would recommend to go for The Moms Co. हाँ, समर की अगर बात करें तो Mustela is better because due to its light, तो ज़्यादा जो है ना स्वेट नहीं आएगा, बच्चा अगर बाहर घूम रहा है या फिर you know गर्मी है तो उतना वो स्वेटनेस या ऑयलीनेस नहीं आएगा, The Moms Co में आ सकता है। सो विंटर्स के लिए The Moms Co और समर्स के लिए मुस्तेला, या फिर जैसे मैंने कहा कि मुंबई जैसा अगर वेदर कंडीशन है तो आप 365 डेज़ भी लगा सकते हो। बेबी का स्किन टाइप भी अगर नॉर्मल है, ऑयली है, तब आप ये लगा सकते हो। अगर you know ड्राई है, through out the year dry है, तो उस केस में आप ये यूज़ कीजिए, ठीक है। मुस्तेला में मैंने अ, दूसरे फेस क्रीम यूज़ नहीं किए हैं जो कोल्ड क्रीम में आते हैं और भी एक दो टाइप आता है, so I am not sure about that product. मैंने नॉर्मल स्किन टाइप यूज़ किया है, सो उसके बारे में मैंने आपको यहाँ पर सब कुछ बता दिया है। I think I have covered all the information. I end the video here. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो please hit the like button, share with everyone, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब कर ले। साथ ही उस बेल आइकन को भी क्लिक कर दे ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन ज़रूर मिले। Thank you for watching All About Experience. Have a great day. Will see you soon with another video. Till then take care.